यह बात तो सब जानते हैं कि Warren Buffett को Money Magnet भी कहा जाता है और ऐसा इसलिए है कि वो पैसे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने का हुनर जानते हैं। Warren Buffett की ही तरह हम सब Money Magnet बनना चाहते हैं, लेकिन हम में से अधिकतर लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं और फेल हो जाते हैं। पर आज मैं आपको Warren Buffett के 5 रूल्स बताने वाला हूं जिनको अपनाकर आप भी Money Magnet बन सकते हो। Warren Buffett का पहला नियम है, सभी टॉयज यानी कि खिलौनों को ना कहिए। Warren Buffett कहते हैं कि हमारी लाइफ में जितने भी टॉयज खरीदते हैं वो हमारे पैसे को बर्बाद ही करते हैं। Warren Buffett कभी भी अपने पैसे को महंगी गाड़ियों, महंगे घर, महंगे कपड़े, महंगी घड़ियों, लग्जरी सामान पर कभी खर्च नहीं करते हैं। Warren Buffett इन चीज़ों पर पैसा बर्बाद करने की जगह अपने पैसे को सही जगह पर इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं ताकि उनकी नेटवर्थ और वैल्यू बढ़ सके। अगर आप भी उनकी ही तरह अपने पैसे को मैनेज करना चाहते हो तो ज़रूरी है कि आप भी ऐसे लग्जरी आइटम पर अपना पैसा खर्च ना करें जो आपकी वेल्थ को कम कर दे। दरअसल लोगों की आदत होती है कि शॉप करने के लिए वो महंगे ब्रांड के सामान खरीदते हैं, जबकि असल में उन्हें उस सामान की कोई ज़रूरत नहीं होती है, या फिर उन्हें वो सामान किसी दूसरे ब्रांड में सस्ते में भी मिल सकता था, पर फिर भी ज़्यादातर शो ऑफ करने वाले लोग महंगी चीज़ों पर पैसा ही खर्च करते हैं। जैसे आपको कोई फ़ोन खरीदना हो, पर आप सोचिए कि आपको ये फ़ोन किस लिए चाहिए। अगर आपकी रिक्वायरमेंट कॉल करना और इंटरनेट यूज करना ही है तो आप कोई भी 5,000 से या 10,000 तक का एंड्रॉयड फ़ोन ले सकते हो, पर आप फिर भी उसकी जगह पर 1 लाख खर्च करके आईफोन खरीदते हो तो यह होगा आपका बेकार का खर्च, क्योंकि 1 लाख का आईफोन लेने के बाद भी आप उसमें सिर्फ कॉल कर रहे हो और इंटरनेट यूज कर रहे हो। ये काम है आप एक नॉर्मल सस्ते फ़ोन में भी कर सकते थे। अगर इसकी जगह पर आप 10,000 का स्मार्टफोन लेते और बचे हुए 90,000 की एफडी कर देते, ऐसे में आप उन 90,000 का हर महीने इंटरेस्ट मिलता और वो 90,000 भी आपके सेव रहते। अब आप इस इंटरेस्ट से हर महीने अपने फ़ोन का रिचार्ज भी करवा सकते थे। इसे बोला जाएगा एक स्मार्ट इन्वेस्टमेंट। अब फैसला आपका है, आप 1 लाख का फ़ोन लेना ज़्यादा पसंद करोगे या फिर 10,000 का। पैसे मैनेज करने का दूसरा नियम है हमेशा डिस्काउंट मांगना। Warren Buffett कहते हैं कि किसी भी चीज़ की प्राइस वो होती है जो आप पे करते हो और जो आपको मिलता है वो उस चीज़ की वैल्यू होती है। आपको हमेशा इस चीज़ पर फोकस रखना चाहिए कि आप कम से कम कीमत देना हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू मिले। शायद आपको जानकर आश्चर्य होगा कि Warren Buffett जब भी कोई चीज़ खरीदते हैं तो डिस्काउंट कूपन का इस्तेमाल करने में बिल्कुल भी नहीं शर्माते हैं। उनका मानना है कि जब आप एक डॉलर बचाते हो तो आप एक डॉलर कमाते भी हो। सिर्फ Warren Buffett ही नहीं, दूसरे कई पैसे वाले लोग भी इस रूल को फॉलो करते हैं। आज करोड़पति लोग मोल भाव करते हैं और डिस्काउंट कूपन का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप क्यों नहीं। पैसे बचाने के लिए आप अच्छी तरह की डील को देखिए और ज़रूरत पड़े तो इंतज़ार भी करिए, उसी के बाद आप उस चीज़ को खरीदिए। Warren Buffett का तीसरा नियम है सोच समझकर फैसला लेना।
कई बार हम पैसे से जुड़े हुए फैसले लेते समय हम आगे आने वाले फ़ायदे और नुकसान के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं और इस वजह से हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उठानी पड़ती है और बाद में हमें पछताना पड़ता है। Warren Buffett कहते हैं कि उनकी सफलता में सोच समझकर फैसले लेने की आदत का बड़ा योगदान है। वो कहते हैं कि अगर आप सफल होना चाहते हो तो सोच समझकर फैसले लेने और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि कोई गलत फैसला ना ले। इसलिए फाइनेंशियल डिसीजन लेते वक्त धीमे हो जाना और रुककर सोचना, फिर उसके बाद कोई फैसला लेना। अगर आप भी Warren Buffett की तरह सफल होना चाहते हैं तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप भी सही फैसले लें। Warren Buffett share market investor हैं, ऐसे में उनका कोई भी एक गलत फैसला उनका पैसा डुबा सकता है। इसलिए Warren Buffett ने अपने अंदर ये आदत पैदा की है कि वो शेयर मार्केट के किंग बन गए। अगर आपको लगता है कि आप जो भी डिसीजन ले रहे हो वो इमोशंस की वजह से ले रहे हो तो थोड़ा रुक जाइए और बहुत ज़रूरी है कि आप उस वक्त कोई एक्शन ना लें और बाद में सोच समझकर फैसला लें। Warren Buffett का चौथा नियम है, पैसा बचाना सीखो और कर्ज को ना कहना सीखो। Warren Buffett से एक बार किसी ने एक सवाल पूछा था कि पैसे से जुड़ी ऐसी कौन सी गलती है जो हम सब करते हैं। Warren Buffett ने इसका एक खूबसूरत जवाब दिया कि उन्होंने कहा कि लोग पैसे को सेव करने की इंपॉर्टेंस को कम उम्र में समझते नहीं है और ना ही उसे अपनी आदत बनाते हैं, जो कि बहुत बड़ी गलती है। लेकिन ऐसे लोग अमीर जरूर होना चाहते हैं। लोग अपनी ज़िंदगी कर्ज या उधार के पैसे से लेकर जीना पसंद करते हैं, जैसे कि क्रेडिट कार्ड और बिना मतलब की ईएमआई। Warren Buffett का सीधा से नियम है कि कभी भी उधार मत लो, पहले पैसे बचाओ और फिर बचे हुए पैसे में से खर्च करो। आपको भी इस नियम को फॉलो करना चाहिए। आपको समझना चाहिए कि आप जो पैसा खर्च बचा रहे हो, आप उस पैसे को सही जगह पर इन्वेस्ट करके और बहुत सारा पैसा कमा सकते थे। इस स्थिति में आप पैसे के लिए काम नहीं करोगे, बल्कि पैसा आपके लिए काम करेगा। अगर आप Warren Buffett की तरह पैसा बचाना और कमाना चाहते हो तो आप ज़रूरी चीज़ों पर भी ज़्यादा खर्च ना करें। Warren Buffett का पांचों नियम यही कहता है। शायद आपको ये पता होगा कि Warren Buffett आज भी उसी घर में रहते हैं जो उन्होंने लगभग साठ साल पहले खरीदा था। अगर वो चाहें तो आज दुनिया का सबसे महंगा मकान भी खरीद सकते हैं, लेकिन वो जानते हैं कि एक महंगा मकान खरीदने की बजाय वो इस पैसे को इन्वेस्ट करेंगे तो ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। और हम ये आदत भी Warren Buffett से सीख सकते हैं। अगर आपके पास भी पहले से कोई घर या कोई चीज़ है जिससे आपका काम चल रहा है, तो ऐसे में हमें नया घर या नई चीज़ खरीदने का कोई मतलब ही नहीं बनता। उसकी जगह पर आप उस पैसे को सेव करें और किसी अच्छी जगह इन्वेस्ट कर दें। और आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि आपके दोस्त, रिश्तेदार और पड़ोसियों के पास बड़ा घर, महंगी गाड़ी या महंगा फ़ोन है, क्योंकि आप भी जब उनकी नकल करने के चक्कर में इस तरह की महंगी चीज़ों पर पैसा खर्च करना शुरू करोगे, तब आपके बचाए हुए पैसे तो ख़त्म होंगे ही, उसके अलावा आप पर लोन और ईएमआई जैसे कर्जों का बोझ भी बढ़ जाएगा। हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आप कोई भी चीज़ ना खरीदें, बल्कि आप ये देखिए कि आपकी ज़रूरत किस तरह की गाड़ी, घर या फ़ोन से पूरी होती है।
आप ऐसी चीज़ खरीदिए जिसमें कम से कम पैसा खर्च हो और आपकी सारी ज़रूरतें भी पूरी हो जाए। इसी नियम का प्रयोग आपको पुरानी चीज़ों को बदलने में भी करना चाहिए। अगर कोई पुरानी चीज़ है जिसे बदलना ज़रूरी है तो उसे तुरंत बदल दीजिए, पर आप किसी चीज़ का किसी चीज़ को शौक के लिए बदल रहे हो तो ऐसा बिल्कुल भी मत करिए, बल्कि उस पैसे को बचाइए और इन्वेस्ट कर दीजिए ताकि आप पैसे वाले बन सकें। इसके अलावा यह भी ज़रूरी है कि आप सीखते रहें ताकि आप इन्वेस्ट करने के लिए नए और बेहतर तरीके सीख सकें और उन तरीकों से अपने एसेट्स को बढ़ा सकें। तो यह थे Warren Buffett के पैसा बचाने के 5 नियम। आप इनमें से कितने नियमों का पालन करते हो यह हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो आज के लिए इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी ऐसे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।